नमस्कार किसान भाइयों, देसी Poultry Farming में आप सभी का स्वागत है। देसी murgi पालन अगर हमें फ़ायदेमंद करना है, प्रॉफिटेबल करना है, तो हमें दो बातें जो है वह बहुत ध्यान से करनी होंगी और वही दो बातें कौन सी है इसके ऊपर आज हम डिस्कशन करने वाले हैं। तो देसी murgi पालन फ़ायदेमंद करने के लिए हमें पहली बात तो ये देखनी कि हमारे पास शेड प्रॉपर है कि नहीं, और दूसरी बात है हमारा Feeding प्रॉपर हो पा रहा है या नहीं हो पा रहा है। तो जो लोग नया देसी murgi पालन का बिजनेस शुरू करना चाहते हैं उनके लिए भी ये बातें ज़रूरी है, और जो लोग पिछले काफ़ी दिनों से देसी murgi पालन कर रहे हैं लेकिन उनके पास ज़्यादा प्रॉफिट नहीं आ रहा है, उन लोगों ने भी इन बातों का ध्यान रखना ज़रूरी है। तो पहला देखेंगे हम कि शेड का इसमें क्या महत्व होता है। मैंने काफ़ी सारे किसानों के शेड देखे हैं, तो इसमें बहुत से शेड मुझे ऐसे दिखाई दिए जहाँ पर शेड प्रॉपर ठीक तरीके से बनाए नहीं गए हैं। तो शेड में हम बताते हैं कि शेड का एक तो डायरेक्शन जो है east west, पूरब से पश्चिम होना ज़रूरी है। तो काफ़ी सारे शेड जो है इस तरह नहीं है। अगर आपका भी शेड इस डायरेक्शन में नहीं है तो आपको देखना होगा कि शेड आप बदल सकते हैं क्या, इसमें चेंजेस कर सकते हैं क्या। और दूसरी महत्वपूर्ण बात रहती है कि शेड में वेंटिलेशन प्रॉपर होना ज़रूरी है। तो एक अच्छा शेड अगर हमारे पास है तो हमारे मुर्गियों की ग्रोथ प्रॉपर होती है। इसलिए शेड के बारे में जैसे मैंने बताया कि शेड की दिशा महत्वपूर्ण है, और उसी तरह शेड में वेंटिलेशन, इसके लिए आपने शेड का जो नीचे जो Construction किया है वो कितने फीट का किया है और उसके ऊपर जाली कौन सी लगाई है और ऊपर जो रूफ है वो भी कैसा बना हुआ है, तो इन सभी बातें इसमें आती है शेड में। तो यह अगर आप, आप अच्छे से समझ के लेते हैं तो आप देसी murgi पालन आपका प्रॉफिटेबल कर सकते हैं। और दूसरी महत्वपूर्ण बात है वह है Feeding. तो Feeding के बारे में भी हमने देखा है कि देसी murgi पालन कर रहे हमारे जो भाई है वह Feeding के ऊपर ध्यान नहीं देते हैं। बहुत अच्छे चूज़े लेके हम आ रहे हैं, शेड भी काफ़ी अच्छा बनाया हुआ है, लेकिन फीड के लिए हमने देखा है कि बहुत गलत तरीके से Feeding की जाती है। यानी कहीं इस फार्म से फीड कोई लेके आ रहा है, कोई कम कीमत वाला फीड लेके आ रहा है, कोई अपने पास बचा हुआ अनाज है वो फीड बोल के खिला रहा है। अगर हम प्रॉफिटेबल देसी Poultry Farming करना चाहते हैं तो एक तो रेपुटेड अच्छी कंपनी का रेडीमेड फीड देना ज़रूरी है। यह अगर आप दे नहीं पा रहे तो हमने होममेड फीड, घर पे फीड किस तरह बनाना है ये आपको ऑलरेडी हमारे बाकी वीडियो में बता के रखा है। तो यह फीड घर पे बना के प्रॉपर तरीके से देना है, क्योंकि आप चूज़े लेके अच्छा आते हैं, शेड भी अच्छा है और फीड गलत है तो बिल्कुल देसी murgi पालन से आपको प्रॉफिट मिलने वाला नहीं है, क्योंकि फीड अच्छा नहीं है तो ग्रोथ अच्छी नहीं होगी और बीमारियां आने के चांसेस रहते हैं। तो यह बातें न हो इसलिए दो फीड के बारे में बातें कौन सी ध्यान रखनी है, तो एक तो अच्छे कंपनी का रेडीमेड फीड दे दीजिए, ये नहीं मिल रहा है तो घर पे ही होममेड फीड अपने तरीके से बनाइए, जो हमने फार्मूलेशन बताया है उसमें वो सब चीज़ें ले लीजिए और ये फीड भी देते हैं तो अच्छी ग्रोथ अपने देशी मुर्गियों में आप पाएंगे। तो देशी मुर्गी पालन प्रॉफिटेबल करने के लिए शेड और फीड, ये दोनों बातें आपको अंत तक ध्यान रखनी है तो आपका देशी मुर्गी पालन बिल्कुल प्रॉफिटेबल होगा। और मान के हम ये चल रहे, दूसरी जो बातें हैं कि आप अच्छे chicks लेके आ रहे, उसका प्रॉपर Vaccination कर रहे हैं और प्रॉपर Marketing कर रहे हैं, ये बातें मुझे लगता है सारे लोग प्रॉपर तरीके से करते हैं, लेकिन इन दो बातों के ऊपर बहुत बार हमारा ध्यान नहीं जाता है, शेड और फीड के बारे में। तो आप लोग ये सारी बातें ध्यान रखिए और अपने देशी मुर्गी पालन से ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफा कमाइए। आप यहाँ पर आज हम रुकते हैं, धन्यवाद।